हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूँ श्वेता। स्वागत है आप सभी का मेरे इस YouTube channel S W T study zone में। लिसनर्स, आज के इस वीडियो में हम पब्लिक फाइनेंस के ही कुछ और टॉपिक्स के बारे में जानेंगे, जैसे कि Wiseman peacock hypothesis, यानी कि जो पीकॉक वाइजमैन हाइपोथेसिस थी, इनकी जो अवधारणा थी उसके बारे में जानेंगे। नेक्स्ट हम जानेंगे कि पब्लिक एक्सपेंडिचर के कैनन्स और क्लासिफिकेशन क्या होते हैं। नेक्स्ट हम जानेंगे कि इसका इफेक्ट प्रोडक्शन पे कैसे पड़ता है और डिस्ट्रीब्यूशन पे और economic stability पे कैसे पड़ता है। तो लिसनर्स, आज के वीडियो में मैं बस ये सारी चीज़ों के बारे में डिटेल में डिस्कशन करने वाली हूँ, तो I hope आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएं अच्छी तरीके से। तो लिसनर्स, अगर वीडियो अच्छा लगे तो please like share and subscribe करना ना भूलिएगा। अब आइए स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, Wiseman peacock hypothesis ये भी एक अवधारणा है जो कि एलन टी पीकॉक और जैक वाइजमैन नामक जो ब्रिटेन के दो इकोनॉमिस्ट थे, उन्होंने 1890 से 1955 यानी कि 1890 टू 1955 के मध्य ब्रिटेन के सार्वजनिक व्यय में होने वाली परिवर्तनों का अध्ययन कर सार्वजनिक व्यय के संदर्भ में अपना एक अलग दृष्टिकोण प्रस्तुत किया, जिसे पीकॉक वाइजमैन परिकल्पना के नाम से जाना जाता है, यानी कि पीकॉक वाइजमैन हाइपोथेसिस के नाम से जाना जाता है। लिसनर्स, इसमें जैसा कि मैं बताऊं तो हुआ क्या था कि इसकी धारणा है कि जो व्यक्ति है वो सार्वजनिक वस्तुओं को और उनके सेवाओं का तो लाभ लेना चाहता है, लाभ को प्राप्त करना चाहता है, लेकिन वो कर नहीं देना चाहता। जाहिर सी बात है, इंसान क्या करता है कि वो सोचता है कि हमें कहीं ना कहीं से बेनिफिट मिलता रहे, हमें कुछ करना ना पड़े, तो वो क्या करता है कि कर नहीं देना चाहता, टैक्स नहीं देना चाहता। तो इसमें होता है कि जो व्यय का निर्धारण करते समय, यानी एक्सपेंडिचर का जब भी हम डिसाइड डिसाइड करते हैं, निर्धारण करते हैं, तो उस समय सरकार को यह ध्यान रखती है कि संबंधित कराधान के प्रस्ताव पर मतदाताओं की क्या प्रक्रिया होगी। तो इस प्रकार उनका विचार है कि कराधान का एक सहन स्तर होता है, यानी कि इसका एक भाई लिमिट होना चाहिए, इस स्तर से अधिक लोग कर नहीं देना चाहते, यानी कि अगर आप जितना मर्जी चाहे उतना टैक्स लगा दें तो पब्लिक नहीं दे पाएगी। लेकिन आपातकालीन परिस्थितियों में क्या होता है, जैसे युद्ध के समय लोग क्या करते हैं, अधिक टैक्स देने के लिए तैयार हो जाते हैं कि भाई देश की बात होती है इसलिए तैयार हो जाते हैं। तो परिणाम स्वरूप क्या होता है कि जो हमारी पब्लिक एक्सपेंडिचर है, सार्वजनिक व्यय में क्या होती है, ग्रोथ हो जाती है। तो इसमें कह सकते हैं कि जो सार्वजनिक व्यय थी या करो, दोनों में कमी आती है। फिर यह युद्ध में जैसे कि इसमें बेसिकली बताया गया है कि पहले तो पब्लिक कम कर दे रही थी क्योंकि उसको क्या है कि उसमें ज्यादा बोझ पड़ रहा था, वो सोच रही थी, लेकिन जैसे ही युद्ध वगैरह का टाइम आता है तो वो अपने देश की सुरक्षा के लिए वो ज्यादा कर देने को तत्पर हो जाती है। जिससे क्या होता है कि आगे चल करके जब चीजें जब संतुलित होती हैं तो जो हमारा कर है वो पिछले के तरीके नहीं हो सकता, वो रहेगा कितना, उतना ही। यानी कि अब जैसे मान लीजिए कि अगर अभी गवर्नमेंट टेन परसेंट टैक्स लगाती है किसी भी चीज पे, तो अगर कहीं जैसे वॉर के समय में उसने क्या किया कि उसने आपका जो जो कर का रेट है वो बढ़ा करके आपका बीस परसेंट या तीस परसेंट कर दिया। तो क्या होती है कि पब्लिक देने के लिए रेडी हो जाते हैं। तो उसमें होता क्या है, तो इन्होंने बेसिकली कहने के क्या प्रयास किया हुआ है इसमें कि जो देने के लिए रेडी हो जाते हैं, लेकिन बाद में जब वापस से हम उस स्थिति में पहुँच जाते हैं युद्ध के बाद, तो गवर्नमेंट जो होती है वापस से आपका जो टैक्स है वो टेन परसेंट नहीं लेगी, वो ट्वेंटी या थर्टी परसेंट की है तो उससे थोड़ा सा कम करेगी, उतना भी नहीं लेगी। तो इनके बेसिकली हाइपोथेसिस में ये चीजें बताई गई हैं, यानी कि उच्च स्तर पर स्थित हो जाती है। इसमें सार्वजनिक व्यय की वृद्धि में इन आ, बोला गया है कि पिकॉक वाइजमैन विस्थापन प्रभाव, यानी कि इसको इसी को हम डिस्प्लेसमेंट इफेक्ट भी कहते हैं। नेक्स्ट लिसनर्स, जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने दिया है कि एम जे वाइजमैन ने, एलन पिकॉक ने दिया है, वागनर लॉ सजेस्ट किया है कि गवर्नमेंट की स्पेंडिंग का ग्रोथ लीनियर नहीं होता बल्कि एक साइक्लिक साइक्लिकल पैटर्न फॉलो करता है। इस हाइपोथेसिस के अनुसार जो इकोनॉमिक डेवलपमेंट का इनिशियल स्टेज है वो गवर्नमेंट की स्पेंडिंग के लो लेवल से स्टार्ट होती है। जैसे कि कंट्री ज़्यादा डेवलप्ड होती है, उसमें पॉपुलेशन ज़्यादा हैं तो वेल्दियर होंगे, डिमांड भी होगी गवर्नमेंट सर्विसेज और प्रोग्राम्स की जो इंक्रीज करते रहेगा और जिससे कि गवर्नमेंट की स्पेंडिंग बढ़ेगी। लेकिन अब बात कर लें कि जो वागनर की लॉ थी और Wiseman peacock hypothesis थी, उन्होंने सजेस्ट किया कि सोसाइटी डेवलप करती है और कैन बिकम मोर कॉम्प्लेक्स। ये बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है, जो स्टेट का रोल है और इसका एक्सपेंडिचर भी इंक्रीज होता रहता है। ये देखा गया है बहुत सारी डेवलप्ड कंट्रीज में आजकल के टाइम पे, जहाँ पे क्या होता है कि गवर्नमेंट प्रोवाइड करती है बहुत सारे सर्विसेज एंड प्रोग्राम्स जिसमें health care, education, social welfare, infrastructure funded through public expenditure, ये सारी चीज़ें प्रोवाइड करती है, लेकिन किससे? पब्लिक एक्सपेंडिचर के जो फंड होते हैं उन, उनके जरिए। तो I hope आपको चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। नेक्स्ट बात कर ले हम कैनन्स और classification of public expenditure. So क्या क्या कैनन्स हैं, तो इसके बाद तो listeners, canon and classification of public expenditure, तो ये दोनों टॉपिक अलग अलग हैं, यानी कि कैनन ऑफ पब्लिक एक्सपेंडिचर और क्लासिफिकेशन ऑफ पब्लिक एक्सपेंडिचर। तो क्लासिफिकेशन की वीडियो मैं किसी और लेक्चर में प्रोवाइड करा दूंगी आपको। इसमें मैं आपसे कैनन्स के बारे में बात करने वाली हूँ। कैनन्स को हम प्रिंसिपल ऑफ पब्लिक एक्सपेंडिचर भी कह सकते हैं। तो कैनन ऑफ पब्लिक एक्सपेंडिचर पहली बार प्रपोज किया गया था कौन से इकोनॉमिस्ट, एडम स्मिथ के द्वारा उनकी वेल्थ ऑफ नेशन बुक में, और एक फंडामेंटल प्रिंसिपल है पब्लिक एक्सपेंडिचर का। कौन कौन से प्रिंसिपल थे, तो सबसे पहला आता है आपका कैनन ऑफ बेनिफिट, यानी कि लाभ का नियम। इस नियम का आधार अधिकतम सामाजिक लाभ होता है, यानी कि benefit of public expenditure should be greater than its cost. Public expenditure की जो बेनिफिट है वो ज़्यादा होनी चाहिए कॉस्ट से। दूसरा है कैनन ऑफ इकोनॉमी, यानी पब्लिक एक्सपेंडिचर हो without with maximum economy to minimise the cost, यानी कि हम क्या कर सकें कि उसमें हम कॉस्ट को मिनिमाइज कर सकें। नेक्स्ट है कैनन ऑफ सर्टेनिटी, इसमें ये बोला गया है कि पब्लिक एक्सपेंडिचर सर्टेन होती है, डेफिनेट होती है, जो ताकि बेनिफिशरी जो होते हैं वो श्योर होते हैं कि उस बेनिफिट को रिसीव करेंगे। Canon of productivity, public expenditure generate करती है कुछ प्रोडक्टिव और इकोनॉमिक रिटर्न्स डायरेक्टली या फिर indirectly. Canon of equitable distribution, equity कह सकते हैं, तो पब्लिक एक्सपेंडिचर को इक्विटिव इक्विटेबली डिस्ट्रीब्यूट किया गया है with a view to ensuring social justice, ताकि सोशल जस्टिस को प्राप्त किया जा सके और इनइक्वालिटीज जो है, असमानता है, उनको कम किया जा सके। तो I hope आपको कैनन समझ में आए होंगे। सो लिसनर्स, जो क्लासिफिकेशन है पब्लिक एक्सपेंडिचर का, उसको grouping of government spending into categories based on nature and purpose के बेसिस पे इसको ग्रुप किया गया है। मोस्ट कॉमन क्लासिफिकेशन सिस्टम है फंक्शनल क्लासिफिकेशन, जहाँ पे ग्रुप्स पब्लिक एक्सपेंडिचर बहुत सारे फंक्शंस में आ, मतलब बहुत सारे कार्य करती है, जैसे कि एजुकेशन से रिलेटेड, हेल्थ केयर से रिलेटेड, डिफेंस रिलेटेड। दूसरा क्लासिफिकेशन सिस्टम इकोनॉमिक क्लासिफिकेशन है, जिसमें ग्रुप बनाता है public expenditure into category based जो होती है, यानी कि टाइप ऑफ इकोनॉमिक एक्टिविटी जो सपोर्ट करता है कंजम्पशन और इन्वेस्टमेंट, ये सारी चीज़ें हैं। इसका वीडियो मैं डिटेल में बनाऊंगी क्योंकि इसका बहुत ही लंबा सा वीडियो है, classification of public expenditure detail में है और इस पर क्वेश्चन भी पूछा जाता है। आइए आगे बढ़ते हैं, इफेक्ट ऑन प्रोडक्शन, यानी कि पब्लिक एक्सपेंडिचर का क्या इफेक्ट पड़ता है किस पर, प्रोडक्शन पर। तो इसके बारे में बात कर लेते हैं लिसनर्स। तो जैसा कि आप लिसनर्स देख सकते हैं कि क्या इफेक्ट पड़ेगा सार्वजनिक व्यय का उत्पादन पर, तो इसमें बोला गया है कि पब्लिक एक्सपेंडिचर के दोनों इफेक्ट पड़ता है प्रोडक्शन पर, डायरेक्ट और indirect. Direct effect public expenditure का प्रोडक्शन में इसमें इंक्लूड होता है कि इंफ्रास्ट्रक्चर कैसे क्रिएट होगा, नहीं रोड कैसे बनेगा, ब्रिजेस, पोर्ट्स, जो कि क्या करते हैं गुड्स एंड सर्विसेज का मूवमेंट करते हैं, एक जगह से दूसरी जगह ले जाने में हेल्प करते हैं। एजुकेशन की इन्वेस्टमेंट में, हेल्थ केयर में, जो कि इंक्रीज करती है प्रोडक्टिविटी और वर्कफोर्स के स्किल को। गवर्नमेंट स्पेंड करती है रिसर्च एंड डेवलपमेंट पे, वो भी एक डेवलपमेंट इस चीज़ पे स्पेंड करके, खर्चा करके वो ये चाहती है कि वो नए नए टेक्नोलॉजीज का डेवलपमेंट कर सके, नए नए इनोवेशंस ला सके, जो कि प्रोडक्शन प्रोसेस को इम्प्रूव करे और प्रोडक्टिविटी को इंक्रीज करे। इनडायरेक्ट इफेक्ट पब्लिक एक्सपेंडिचर का प्रोडक्शन पे कैसे पड़ता है, तो इसमें बोला गया है कि stimulation of economic activity through government spending spending, यानी कि इकोनॉमिक एक्टिविटी का स्टिमुलेशन गवर्नमेंट स्पेंडिंग के द्वारा किया जाए, जैसे कि public expenditure social welfare programmes पे, जैसे कि अनएम्प्लॉयमेंट बेनिफिट जो होती है वो हेल्प कर सके इकोनॉमी को स्टेबलाइज करने में रिसेशन के टाइम पीरियड पे, ताकि एक सेफ्टी प्रोवाइड करके एक इंडिविजुअल्स को। फिर बोला गया है कि जो कि उसके स्पेंडिंग को कम करे। पब्लिक एक्सपेंडिचर डिफेंस पे भी बताया गया है कि इसमें ये भी स्टिमुलेट करते हैं इकोनॉमिक एक्टिविटी को, पर्टिकुलरली उन एरियाज में जहाँ पर स्ट्रॉन्ग डिफेंस इंडस्ट्री होती है। सो एक्सेसिव पब्लिक एक्सपेंडिचर भी निगेटिव इफेक्ट डालता है प्रोडक्शन पे। बेसिकली इसमें बोला गया है कि इससे बजट डेफिसिट और इन्फ्लेशन की संभावना बढ़ती है, यानी कि इसकी वजह से प्रॉब्लम्स क्रिएट होती हैं। तो हाई लेवल अगर पब्लिक डेट का होगा तो उसे ज़्यादा इंटरेस्ट रेट देना पड़ेगा, जो कि क्या करता है कि प्राइवेट इन्वेस्टमेंट को कम करता है। भाई ज़्यादा इंटरेस्ट देना पड़ेगा तो प्राइवेट इन्वेस्टमेंट कम हो जाएगा और इकोनॉमिक ग्रोथ कम हो जाएगी। इन्फ्लेशन भी रिड्यूस हो जाएगा इकोनॉमिक ग्रोथ की वजह से, क्योंकि परचेजिंग पावर कंज्यूमर्स की क्या होगी, इरोडिंग हो जाएगी और बिजनेस का जो कॉम्पिटिटिवनेस है वो भी कम हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा। ओवरऑल बोला गया है कि पब्लिक एक्सपेंडिचर के पास बोथ पॉजिटिव और निगेटिव इफेक्ट होता है प्रोडक्शन पर।
डिपेंड करता है उसके नेचर और अमाउंट की कितना वो स्पेंड कर रही है या फिर ब्रॉडर इकोनॉमिक और पॉलिटिकल कॉन्टेक्स्ट पे जो कि होते रहते हैं, अकर होते रहते हैं, in which it occurs. Next है डिस्ट्रीब्यूशन एंड economic stability, यानी पब्लिक एक्सपेंडिचर का क्या इफेक्ट है, तो दोनों पे है, डिस्ट्रीब्यूशन पे भी है, economic stability पे भी है। डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें तो पब्लिक एक्सपेंडिचर का यूज किया जाता है ताकि हम इनकम एंड वेल्थ को सोसाइटी में, अ, क्या कर सकें, रीडिस्ट्रीब्यूट कर सकें, ताकि हम इनइक्वालिटी को, असमानता को कम कर सकें। जैसे सोशल वेलफेयर प्रोग्राम हो गया, अनएम्प्लॉयमेंट बेनिफिट, फूड असिस्टेंस, ये सपोर्ट करती हैं लो इनकम हाउस होल्ड्स को और हेल्प करती हैं गरीबी को हटाने में, पॉवर्टी को रिड्यूस करने में। उसी तरीके से जो प्रोग्रेसिव टैक्सेशन है, जो कि, अ, which tax higher income individuals, यानी कि जो, अ, इंडिविजुअल्स होते हैं उनसे, अ, ज़्यादा इनकम होगी तो उस पर ज़्यादा टैक्स लेंगे, और businessman at a higher rate can help to redistribute the income and reduce income inequality. इससे भी क्या होता है कि असमानता कम होती है। नेक्स्ट है पब्लिक एक्सपेंडिचर, अ, इनइक्वालिटीज पे इसमें बेसिकली बात की है कि ये अगर, अ, इसके तब उस तरीके से एक्सपेंड किया जाए ताकि ये इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूटेड हो सके। जैसे गवर्नमेंट प्राइमरीली स्पेंड करती है कुछ रीजन या इंडस्ट्री पे, जिसकी वजह से जो रीजनल और सेक्रेटरियल इनइक्वालिटीज हैं हो जाती हैं। तो अगर economic stability के बेसिस पे देखा जाए तो पब्लिक एक्सपेंडिचर का यूज होता है इकोनॉमिक ग्रोथ को प्रमोट करने के लिए, उसकी डिमांड के स्टेबिलिटी को स्टिमुलेट करने के लिए, और ये कब होता है, during the recession period. So जैसे कि इसमें एग्जांपल दिया हुआ है लिसनर्स, गवर्नमेंट क्या करती है, इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट पे स्पेंड करती है, जैसे रोड बनाने में, ब्रिजेस बनाने में, ट्रांसपोर्टेशन के लिए। तो ये क्या करती है, ये जॉब क्रिएट करती हैं और इकोनॉमिक एक्टिविटी को स्टिमुलेट करती हैं। जो कि गवर्नमेंट का स्पेंड होता है एजुकेशन पे और ट्रेनिंग पे, तो वो इम्प्रूव करती है एक वर्क फोर्स के स्किल को और उनकी प्रोडक्टिविटी को भी इंक्रीज करती है। गवर्नमेंट की स्पेंडिंग जो होती है वो हेल्प करती है इकोनॉमी को स्टेबलाइज करने में। कब? जब वो डाउन टर्न हो जाती है, एक सेफ्टी प्रोवाइड करता है net, net for individuals which may otherwise reduce their spending. उनको एक सेफ्टी प्रोवाइड करता है पब्लिक को जो कि उनकी स्पेंडिंग को कम करता है। नेक्स्ट है आपका कि एक्सेसिव अगर पब्लिक एक्सपेंडिचर होगा, यानी कि however excessive public expenditure can also lead to economic instability, यानी कि ज़्यादा पब्लिक एक्सपेंडिचर करेंगे तो इससे भी इकोनॉमिक इंस्टेबिलिटी हो सकती है। अगर इसका रिजल्ट क्या होगा कि बजट डेफिसिट हो जाएगा और इन्फ्लेशन बढ़ेगी। तो बजट डेफिसिट और इन्फ्लेशन के बारे में मैंने पिछली वीडियोस में काफ़ी डिटेल में डिस्कशन किया है, डेफिसिट बजट क्या होता है, तो आप उस वीडियो को जाकर के देख सकते हैं। लिसनर्स, इसमें बोला गया है कि जो high level of public debt है, यानी कि ऋण है, उससे हाई इंटरेस्ट रेट जनरेट होता है, जो कि क्या करता है, प्राइवेट इन्वेस्टमेंट को डिस्करेज करता है, इकोनॉमिक ग्रोथ को कम करता है। इन्फ्लेशन भी economic stability को रिड्यूस करती है by eroding the purchasing power of consumers, यानी कि जाहिर सी बात है कि इसमें परचेजिंग पावर जो कंज्यूमर्स की है कम हो जाती है और बिजनेसमैन की कॉम्पिटिटिवनेस भी रिड्यूस हो जाती है। तो ओवरऑल बोला गया है कि पब्लिक एक्सपेंडिचर का एक सिग्निफिकेंट इम्पैक्ट पड़ता है डिस्ट्रीब्यूशन और economic stability पे, और इसका इफेक्टिवनेस है कि वो इस गोल्स को अचीव करे डिपेंड करता है उसके वैरायटी ऑफ फैक्टर्स पे, जिसमें nature and amount of spending included होते हैं, एज वेल एज इसमें ब्रॉडर इकोनॉमिक और पॉलिटिकल कॉन्टेस्ट भी इंक्लूडेड होते हैं जो कि होते हैं। सो लिसनर्स, I hope आपको ये वीडियो क्लियर हो गया होगा। आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो please like share and subscribe करना ना भूलिएगा, और इस वीडियो में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। कोई भी इशू होता है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।